हमने लगा दिया है जगरा और इसमें डालेंगे चूर्या और बाटी हमने बना लिये हैं पिंडे इसका बनेगा चूर्मा अभी यह सिखाई होगी इसकी अच्छे से आग में तो इसके बाद में बनेगा चूर्मा तो वाइस फाइनली अपनी डाल कंप्लीट हो चुकी है तु जूले पे बनाई ये चूले ये तो मैं रहे है सबजी कैसी बनती है बही क्यों तैस्टी दाल बनाई भूक थी प्यारा मौसम से बिलकुल भी नहीं और यह एपनी गाय है चैरह चर घ्रियह लिए अट ऑर गाइस यह जो पक्सी होते हैं ये हमारी फसल को नखसान भी को बहुत सारे नुक्सान कर देतें लेकिन इसका कोई दिक्कत नहीं है अभी फिलहाल इसको कर दिया है बंद और अब इसमें डालेंगे बाटियां और अभी दिखाता हूं आपको कैसे क्या होता है कैसे सिखाई होती है और सो गाईज भिलाल वैट करते हैं कुछ बनने का खाने-पेने की चीज़े बनती है तब तक ढई गर चलते हैं अपने घर की तरफ और देखते भाटियां सिख गई और यह नहीं सिख अभी तक चैकट नाउ बाइज यह बाटिया अपनी तयार हो गई है और यह स्तर से सिखता है इस तरह से सिखाई होती है चूरमा है इसको देख के रहे तो मुझ में पानी आ रहा है और यह बाटी आए गईस पानी इसमें कीड़े होते हैं बहुत सारे और यह अपने बैसों के लिए पानी है टंकियां बैसे पानी पीती है इसमें यह देखिए सामने इतना दूर तक वहां तक पानी पानी है बहुत दूर तक चारों तरफ हरिया लिए चारों तरफ हरियाली अरे बैसाब क्या हुआ जावा भूग लग रही कि आपको अब्हराज बोलो यह अपनी स्पेशल दाल बाटी बहुत ही बढ़िया टेस्ट गाइस बहुत ही बढ़िया अब कर देशी की में बाटियां बनाईए गाइस प्योवर देशी की है गाई का अब तो गाइस कल का मेला लगेगा यहां पर गुजर भी आएगा और चम्यान आचेगी यहां पर दुकाने लगेगी और यह मेले का प्रोग्राम फुरा प्यारी कर रहे हैं लोग इस बहुत ही प्यारी लोकस है बहुत ही बढ़िया जगह है बैठने के लिए साम को यहां पर बैठते हैं यह तानिस भाही अपना साथ में बैठे हैं चलिए गाइस लब यू बबाए श्यू इंदे नेक्स फ्लोग कल आएगा मेला बाबा का मेला लगेगा कल वहीं मिलते है झाल